सबको Pranam Ji. सभी देशवासियों को स्वच्छता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज स्वच्छता दिवस के अवसर पर मैं स्वच्छता, सफाई, शौच, शुद्धि अनेक नामों से जाने जाने वाले इस विषय में कुछ बात रखना चाहता हूं। वैसे तो साफ सफाई का, स्वच्छता का कोई विशेष दिन नहीं होता है, पर हमारे यहाँ जो बीच में अशिक्षा के कारण या कहिए कि लापरवाही, अकर्मण्यता के कारण, व्यक्तिगत स्वार्थ के कारण जितनी गंदगी का प्रचार हुआ है, इसीलिए देश के माननीय प्रधानमंत्री जी ने महात्मा गांधी जी को स्वच्छांजलि देते हुए उनकी स्मृति में स्वच्छता दिवस का प्रारंभ किया। यह एक दृष्टि से देखा जाए तो बहुत ही हर्ष का भी विषय है कि इसी बहाने कम से कम लोगों में स्वच्छता के प्रति जागरूकता बढ़ी है। पर इसका दूसरा पक्ष यह भी है कि <coughs> क्या हमें स्वच्छता के लिए एक विशेष दिवस की आवश्यकता पड़ती है? हाँ, यदि इस एक दिवस में किसी एक महापुरुष को श्रद्धांजलि दी जा रही है तो ये अच्छी बात है, पर हम केवल एक दिन के लिए स्वच्छता के सिपाही बने हैं तो ये बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। आज हम देखते हैं तो पिछले कुछ वर्षों में परिवर्तन काफी हुआ है, पर यह पर्याप्त नहीं है। और विशेष रूप से उत्तर भारत, हरियाणा, बिहार, बंगाल इत्यादि के क्षेत्र को देखा जाए तो यहाँ दूसरे राज्यों की अपेक्षा, चाहे आप दक्षिण में देख लीजिए या फिर आप पूर्वोत्तर भारत को देख लीजिए, इन दक्षिण और पूर्वोत्तर भारत के राज्यों को देखा जाए, वहां की स्वच्छता को, वहां की सफाई को देखा जाए, और जिन राज्यों का मैंने नाम लिया, उत्तर प्रदेश इत्यादि, उनकी अवस्था देखा जाए तो अभी यहाँ की जनता काफी पीछे है। और जब हम इसी की तुलना यूरोपीय देशों से करें, जर्मनी से करें, जापान से करें, तो हम राष्ट्रीय स्तर पर भी दूसरे देशों से बहुत पीछे हैं।
जो राष्ट्र विश्वगुरु होने का दावा कर रहा हो, उसके लिए स्वच्छता जैसी बेसिक बातों पर, साधारण बातों पर भी यदि दूसरे देशों से पिछड़ना पड़ रहा है तो ये गौरव की बात तो कतई नहीं है। इसीलिए हमें इस बात को विशेष ध्यान रखना होगा। चाहे आप मनुस्मृति के आधार पर धर्म के दस लक्षण ले लीजिए, उसमें भी मनु महाराज ने शौच अर्थात पवित्रता को, स्वच्छता को लिया है, जिसमें बाह्य और आंतरिक दोनों पवित्रता का वर्णन किया है। इसी तरह से अष्टांग योग की बात करें तो उसमें भी पतंजलि मुनि ने शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय और ईश्वर प्रणिधान को पांच नियमों में बताया है। नियम का मतलब कि वो महाव्रत है जिनको किसी भी कीमत पे छोड़ा नहीं जा सकता, और ये तो सार्वकालिक है, सार्वभौमिक है। ऐसा नहीं कि इससे पहले इसका महत्व था, आज थोड़ा बहुत है, बाद में नहीं रहेगा, ऐसा भी नहीं है। या फिर सफाई का महत्व भारत में कम है, दूसरे देशों में ज्यादा है, ऐसा भी नहीं है। इसीलिए इन कुछ बातों को तो हमें ध्यान में रखना नितांत आवश्यक है। केवल स्वच्छता दिवस के अवसर पर ही नहीं, प्रतिदिन हमारा जीवन ऐसा होना चाहिए, हमारी दिनचर्या ऐसी होनी चाहिए या हमारा आचरण ऐसा होना चाहिए कि <clears throat> हम यदि साफ सफाई नहीं कर पा रहे हैं तो गंदगी फैलाने का अधिकार हमारा बिल्कुल भी नहीं है। हमारी आदत रही है कि हम जहां कुछ खाते हैं डिस्पोजेबल वगैरह भी वहीं फेंक देते हैं। हमारे लिए कितना भी सुंदर या कितना भी साफ सुथरा स्थान क्यों ना ढूंढा जाए, कोई भी नए स्थान का पता चलता है, लोग वहां पर घूमने के लिए जाते हैं और पंद्रह दिन के बाद ऐसी अवस्था हो जाती है उस स्थान की कि ऐसा लगता ही नहीं कि यहाँ घूमने आने वाले जो लोग हैं वो सभ्य मानव जाति के थे, क्योंकि उस स्थान पर इतनी गंदगी फैला दी जाती है। सोचिए कि <clears throat> जिस देश में लिख करके ये बताना पड़े कि सार्वजनिक स्थान पर थूकना मना है, सार्वजनिक स्थान पर लघुशंका करना मना है, उस देश की स्वच्छता की अवस्था क्या रही होगी। और आज भी वैसे तो कुछ समय से काफी फर्क है, पर इतना जो परिवर्तन है पर्याप्त नहीं है। अभी जब हम विश्वगुरु होने का दावा कर रहे हैं या विश्वगुरु बनने का दावा कर रहे हैं तो वो केवल ज्ञान के संदर्भ में नहीं है। जैसे जैसे देश विकास की ओर आगे बढ़ रहा है, वैसे वैसे हमारा भी ये कर्तव्य बनता है कि व्यक्तिगत स्तर पर, ग्रामीण स्तर पर, सामाजिक स्तर पर, जिले के स्तर पर और राष्ट्रीय स्तर पर हम स्वच्छता के संदर्भ में भी उतने साफ सुथरे हों, इतने स्वच्छ हों कि दूसरे देश वाले हमारा भी उदाहरण दे सके। आज मैं तुलनात्मक रूप से कह कहूं तो कुछ देश ऐसे हैं, कुछ क्या अधिकांश देश ऐसे हैं जो नदी को केवल नदी मानते हैं और उन नदियों की अवस्था ऐसी है कि आप वहां का पानी थोड़ी बहुत प्रक्रिया करके, थोड़ा बहुत प्रोसेसिंग करके पी सकते हैं। वहां के नालों तक में, मैंने जापान के बारे में पढ़ा था, वहां के कुछ वीडियोस भी देखे थे कि वहां के जो सीवरेज के नाले होते हैं वहां पर भी मछलियां होती हैं। और हमारा देश ऐसा देश है जो नदियों को देवियों के रूप में, माता के रूप में पूजता है। यहाँ के लोग नदियों की पूजा करते हैं और यहाँ की हालत कैसी है, आप नहाने की बात तो भूल जाइए, उंगली डुबोने से भी लोग घिन व्यक्त करेंगे, घृणा व्यक्त करेंगे। तो ऐसा क्यों? जो देश नदियों को माता मानता है, देवी मानता है, वहां तो इतनी सफाई होनी चाहिए थी, इतनी स्वच्छता होनी चाहिए थी कि दूसरे देश के लोग, यूरोपीय देश के लोग या पश्चिमी सभ्यता के लोग यहाँ से उदाहरण लेते। पर हम तो कभी भी छुट्टी होती है, यदि हमारे यहाँ के लोगों के लोगों की सामर्थ्य हो तो वो छुट्टियां मनाने हर वर्ष बाहर ही जाए। इसका कारण क्या कि यदि हमारे यहाँ के भी स्टेशन, चाहे हिल स्टेशन हो, चाहे कोई भी स्थान हो, भ्रमणीय स्थान, पर्यटकीय स्थल, यदि स्वच्छ होते, साफ सुथरे होते तो यहाँ के लोग भी गर्व के साथ घूमने के लिए आते, दूसरे लोगों को भी प्रेरित करते। पर ऐसा नहीं है। इसीलिए मैं संपूर्ण देश के वासियों से और जितने भी सुंदर साथ मेरी बात को सुन रहे हैं, आप सबसे ये आग्रह करता हूं कि हम सेवा की बात करते हैं। मोदी जी ने तो एक नारा भी दिया है कि स्वच्छता ही सेवा है। केवल स्वच्छता सेवा नहीं है, स्वच्छता भी सेवा है। और हर वह योगदान जो दूसरे के भले के लिए हो, समाज के, राष्ट्र के, विश्व के भले के लिए हो, वह प्रत्येक योगदान सेवा है और उसमें स्वच्छता भी उनमें से एक है। यहाँ स्वच्छता का तात्पर्य केवल आंगन में या सड़क के किनारे झाड़ू लगाने से नहीं है। संपूर्ण पर्यावरण जिसमें हम रह रहे हैं उन सब की स्वच्छता हमारा कर्तव्य है। वायु प्रदूषण होने से हम अपने व्यक्तिगत रूप से कितना योगदान दे सकते हैं, पारिवारिक रूप से कितना योगदान दे सकते हैं, संगठन के संस्था के रूप से कितना योगदान दे सकते हैं, जल प्रदूषण से कितना बचा सकते हैं, ध्वनि प्रदूषण से कितना बचा सकते हैं, ये सब हमारा जो योगदान अगर रहेगा तो वो स्वच्छता में ही रहेगा। इसीलिए हम ये ध्यान रखें कि इधर उधर कचरा न फेंकें। यदि कहीं मिलता है और आपके पास समय है तो उसको सही स्थान पर स्थानांतरित करें, सही जगह पर डालें। देश भर में साल में एक दिन समय निकालने से कुछ नहीं होगा। हम प्रयास करें कि प्रत्येक सप्ताह एक घंटे का समय निकालें तो क्या होगा कि पूरा राष्ट्र बदल जाएगा और दूसरे देश के लोग भी हमसे उदाहरण लेंगे। इस विषय में और अधिक रूप में जानना है तो मैं आप सभी से आग्रह करूंगा कि प्राणनाथ ज्ञानपीठ की तरफ से हमने पर्यावरण के विषय में पर्यावरण प्रदूषण और उसके समाधान, कारण, निवारण सबको लेकर के लगभग साढ़े तीन घंटे की डाक्युमेंट्री फिल्म बनाई है। आप समय निकाल करके उसको देखें, उसमें हर प्रकार के प्रदूषण का कारण और समाधान बताया है। आप उसको व्यक्तिगत तौर पर भी प्रयोग कर सकते हैं और संगठन के तौर पर भी उसका प्रयोग कर सकते हैं। तो मैं सभी देशवासियों से ये आग्रह करता हूं कि आदरणीय माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने जो एक पहल शुरू की है स्वच्छता के संदर्भ में संपूर्ण राष्ट्र की तरफ से, तो प्रत्येक जनता का अब तो लगभग डेढ़ अरब की संख्या पहुंच गई होगी या एक अरब चालीस करोड़ के आसपास। चलिए कुछ बच्चों और कुछ वृद्धों को निकाल दिया जाए तब भी <clears throat> एक अरब की जनसंख्या होती है। सभी लोग यदि योगदान देंगे और सभी लोग यदि अपने मन में संकल्प करेंगे कि हम अपने तरफ से तो कचरा नहीं करेंगे, चलिए सफाई में योगदान नहीं दे पा रहे हैं पर कचरा न करने में योगदान दिया जाए तो वो भी बहुत बड़ी सेवा है। और अंतिम में एक बात और कहना चाहूंगा, अभी एक दो दिन पहले ही एक स्कीम आई है, एक सूचना आई थी, एक समाचार आया था कि जापान में जो बुलेट ट्रेन है <clears throat> तो उस पूरे ट्रेन को साफ करने में सात मिनट का समय लगता है। और उसी के तर्ज पर मोदी जी ने भी शुरू किया है कि आ, वंदे भारत जो ट्रेन है, सेमी फास्ट या सुपर फास्ट कह लीजिए, तो उस ट्रेन को भी चौदह मिनट के अंदर अंदर पूरा साफ किया जाएगा। तो कुछ लोगों ने प्रश्न किया कि वो लोग सात मिनट में कर सकते हैं तो हम सात मिनट में क्यों नहीं कर सकते, हमें चौदह मिनट क्यों लग रहा है, उनके पास ऐसी कौन सी तकनीक है जो हमारे पास नहीं है। तो बात ऐसी है कि उनके जो लोग हैं या वहां की जो जनता है वो सभ्य है, वो पान खा करके ट्रेनों में नहीं थूकती है। वहां की जनता इतनी सभ्य है कि इतनी गंदगी ही नहीं होती कि यहाँ के जितना समय लगे। और यहाँ मूंगफली के छिलके से लेकर के, चॉकलेट के टॉफी के रैपर से लेकर के, पान खा करके थूकने से लेकर के सारी चीजें हमारे यहाँ होती है, तो सफाई करने में भी समय लगेगा। यदि आप जापान से तुलना करना चाहते हैं यहाँ की सुविधा की, तो जापान की जनता की तुलना स्वयं से भी करनी होगी। तो इसके अलावा भी वैसे तो बहुत सारी बातें हैं जो उस डॉक्यूमेंट्री मूवी में समाविष्ट की गई है। मैं आपसे आग्रह करूंगा कि इस वीडियो के साथ में डिस्क्रिप्शन में इसके लिंक दिए जाएंगे, आप उसमें जा कर के देखें और उस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इसको भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, ताकि सबको स्वच्छता की गरिमा, स्वच्छता की महिमा समझ में आए। धन्यवाद।